उत्तराखंड में जब भारतीय जनता पार्टी सियासी तौर पर परेशान होती है तो कार्यकर्ता कहते हैं खंडूरी है जरूरी। आखिर क्यों है खंडूरी उत्तराखंड के लिए जरूरी, ये हम आपको बताएंगे आज के CROSSFIRE में। B. C. Khanduri जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका SADHNA NEWS पर।
धन्यवाद।
जिस तरीके से उत्तराखंड पिछले कुछ महीनों से चर्चा में बना हुआ है, जाहिर तौर पर मेरा पहला सवाल इस बात पर है कि जिस तरीके की वहाँ पर आपदा आई और जिस तरीके से प्रबंधन किया सरकार ने, क्या आपको लगता है कि वो ठीक तरीके से हुआ और सब कुछ दुरुस्त होने लगा है?
नहीं, ठीक प्रकार से नहीं हुआ ये तो बिल्कुल सबको दिखाई देता है, क्योंकि जिस प्रकार का नुकसान हुआ है और जितने लंबे समय तक नुकसान चला है तो उससे पता स्पष्ट है कि बहुत मिस हैंडलिंग हुई है, अच्छी तरह हैंडलिंग नहीं हुई है। और थोड़ा उसके अगर सूक्ष्म पृष्ठभूमि जाएँ तो 16-17 जून को हादसा हुआ था और जैसे सूचनाएं मिलती हैं, मौसम विभाग भी कहता है 14 तारीख को कुछ सूचना दे दी गई थी, वार्निंग दे दी गई थी, उसके बाद कुछ नहीं हुआ। 16-17 तारीख को भी पहला केदारनाथ में जो बड़ा तु, तु, आया जलजला आया वो 16 को आया, उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ, फिर 17 को दूसरा आया, उसके 17-18 के बाद तो काफ़ी नुकसान हुआ। तो जो पूरा एक तो जो वार्निंग सिस्टम था उसके ऊपर भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया और हरकत होने के बाद भी अभी 16 तारीख को पहला एक बहुत काफ़ी बड़ा जलजला जैसा आया था, तो उसके बाद भी अगर हाई अलर्ट होता, इमीडिएट अलर्ट होता, ऋषिकेश से और रास्ते में सब लोगों को रोक दिया जाता, नहीं जाने जाता तो नुकसान होता। लेकिन होता क्या रहा कि 16, 17, 18 तक भी लोग ऊपर जाते रहे, कोई कोई ज़्यादा ध्यान नहीं हुआ। और दरअसल उस समय प्रदेश सरकार ने भी लगता है 19-20 तक कोई इसको गंभीरता से नहीं लिया, ये जानकारी नहीं कि इतना बड़ा हादसा हो गया है, और इसलिए जो पूरी व्यवस्था थी इसलिए वो पूरी गड़बड़ाई।
आप कहते हैं, आपने कई बार आलोचना की है कि वहाँ की सरकार जो है सो रही थी, नींद से सो रही थी और वो अब तक भी ठीक से नहीं जागे हैं, ऐसे बयान मैंने आपके सुने हैं। आपकी सरकार होती तो क्या करती?
देखिए, तो ये कहना बहुत आसान है कि अगर हम होता तो ऐसा करते वैसा करते, तो मैं इसलिए किसी उस दृष्टिकोण से नहीं कह रहा हूँ। लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा कि अभी हमने उड़ीसा में देखा है, एडवांस वार्निंग दे दी गई थी, इक्विपमेंट भी कुछ कमी थी, लेकिन एडवांस वार्निंग के बाद अगर इमीडिएटली रिएक्शन होता है, जैसे मैंने आपसे कहा मान लिया जाए कि वो मौसम वाले कहते हैं हम 14 तारीख दिया था, सरकार कहती है हमने विश्वास नहीं किया, लेकिन उसके ऊपर कोई रिएक्शन होता तो 14, 15, 16, 17 को जो ऋषिकेश से अपवर्ड मूवमेंट था वो सब बंद हो जाता और बहुत सारे लोग जो मारे गए हैं वो आ, मारे नहीं जाते। केदारनाथ से जहाँ से ज़्यादा नुकसान हुआ, केदारनाथ से रामबाड़ा पैदल चलना पड़ता है। अगर 14 तारीख कोई इमरजेंसी इवैक्यूएशन शुरू हो जाती, रात दिन चलना शुरू हो जाता और लोगों का कहना आप निकलिए, बड़ा हादसा होने वाला है, तो कोई शंका नहीं, बहुत बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु कम होती। जैसे बद्रीनाथ में ही नहीं हुआ, क्योंकि बद्रीनाथ में लोगों के पास एक बहुत बड़ा मैदान था, वहाँ पर आकर बैठ गए, जितने रास्ते टूटे उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इसलिए वहाँ पर मृत्यु कम हुई है। लेकिन केदारनाथ और दूसरी जगह पर जहाँ पर लोगों को इवैक्यूएट करना था, पैदल चलना था, और केदारनाथ से जलजला शुरू हुआ तो गौरीकुंड और सोनप्रयाग और यहाँ तक सब नीचे तक आज चलता बड़ा आ गया। और इसलिए ये मैं जो सोचता अगर हम होते या कोई अलर्ट सरकार होती तो 14 तारीख को ही कुछ गंभीरता से काम होना चाहिए था, कुछ इमरजेंसी एक्शन काम होना चाहिए था। और अगर नहीं आता जलजला तो ठीक था, बट प्रिकॉशनरी मेजर्स भी नहीं लेके। और इसके बहुत सारे उदाहरण बाद में आते रहे। हमारी सरकार होती तो क्या होती, अगर हमारी सरकार होती जैसे बद्रीनाथ से इवैक्यूएशन करना था तो एयरफोर्स के इतनी देर में इतनी देर में क्यों बुलाया। और बाद में भी कई अच्छे हादसे हुए हैं। केदारनाथ से कुछ समय 3-4 दिन तक कुछ पता चला नहीं। अभी जो रिपोर्ट आती है कि हेलीकॉप्टर ने 16 तारीख सुबह को ही बता दिया था कि बहुत बड़ा हादसा हो गया, लेकिन किसी प्रकार की अर्जेंसी इमरजेंसी नहीं दिखाई दी।
यानी सरकार का पूरी तरीके से कहें तो एक तरीके से पोल खुलने जैसी बात है कि चाहे वो आपदा प्रबंधन के की बात हो पहले भी और उसके बाद भी, घटनाओं के बाद भी उनका मैनेजमेंट जो है वो कहीं भी दुरुस्त नहीं दिखा।
माधुरी बहुत देर से जागे, उनको जो हरकत में आए मेरे ख्याल से वो 22-23 के बाद कुछ हरकत शुरू हुई, जबकि चीज़ें बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल थी, सड़कें टूट गई थी, पुल टूट गए थे, रास्ते थे नहीं। और इसका उदाहरण ये भी है, जैसे मैंने कहा हेलीकॉप्टर को आर्मी से मंगाए, इतनी देर मंगाए, अगर पहले मंगाते तो जल्दी इवैक्यूएट हो जाता। बद्रीनाथ के अंदर भी हाहाकार मच गया था, हालांकि वहाँ नुकसान नुकसान नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पर व्यवस्था इस प्रकार की थी। और एक और मैं उदाहरण आपको जो दे रहा हूँ कि इस समय सब रास्ते वगैरह टूटे थे, 16 और 17 जून को यह हुआ, और एक महीने के बाद मैं जुलाई में गया एक जगह गोविंद घाट, जहाँ से कि सिखों का भी तीर्थ यात्रा शुरू होती। वहाँ पर दूसरी तरफ सिखों की यात्रा के लिए हेमकुंड साहब जाने के लिए करीब 800 से 1000 घोड़े खच्चर फंसे हुए थे, डेढ़ दो महीने से फंसे हुए थे, कोई हरकत नहीं हुई। जब मैं वहाँ पर गया और मैंने बॉर्डर रोड्स को पूछा कि क्यों है ये, बातचीत की, इक्विपमेंट वहाँ पर अवेलेबल था, लेकिन किसी को इशू नहीं, वो वहाँ पर खच्चर मर रहे थे, वो हड़ताल कर रहे थे, वो लोग नाराज़ थे। और जो काम डेढ़ दो महीने में नहीं हुआ वो 24 घंटे के अंदर हो गया। और मेरे जाने के बाद, बातचीत करने के बाद और रास्ता निकालने के बाद तीसरे दिन सब 800 के 800 खच्चर निकल गए।
एक तो उन्होंने आपदा का ठीक से प्रबंधन नहीं किया, एक मसला, लेकिन इसके बाद जो वहाँ पे राहत कार्य किए गए वो भी बहुत ही धीमी गति से किए गए। लेकिन अब दुखद ये है कि कई बार ये सुनने को आता है, अक्सर अखबारों में सुर्खियों में ये बात रहती है कि कई चेक बाउंस हो गए, सरकार ने जिनको चेक दिए वो चेक बाउंस हो गए।
ये बात कहने में भी शर्म आती है कि लोग दुखित पीड़ित हैं और किसी का घर बह गया, मकान बह गया, उसको आप पैसा दे रहे हैं, वो बैंक में जाता है, कहता है ये हमें चेक पैसा नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार की घटना तो अपने आप में, इसमें क्या टिप्पणी देगा कोई।
इस प्रकार का अगर प्रशासनिक ढांचा इस हद तक निकम्मा हो सकता है तो स्वाभाविक है कि नीचे लोग अपना काम नहीं कर रहे थे।
आपदाएं तो ऐसी होती हैं जिनको रोकी नहीं जा सकती हैं, ये एक दलील है, लेकिन इसके बावजूद ये कहा जा रहा है खासतौर से उत्तराखंड के बारे में कि जिस तरीके से बहुत बड़ी संख्या में सैलानी वहाँ पर आते हैं, पर्यटक वहाँ पर आते हैं, बहुत सारे जो है होटल्स इस तरीके से बना दिए गए, जंगल काट दिए गए, नदियों की धाराएं प्रोजेक्ट्स के लिए मोड़ दी गई, तमाम उत्खनन के काम हुए, कई चीज़ें हुई। तो लोग ये कह रहे हैं कि इकोलॉजिकल डिसबैलेंस के लिए भी जो है सरकारें जिम्मेदार हैं। आप क्या कहेंगे?
उत्तराखंड के अंदर इकोलॉजिकल बैलेंस जो प्रकृति के साथ हमने छेड़छाड़ की है उसके उदाहरण आज ही नहीं है, कई साल में बराबर उदाहरण आ रहे हैं। हमारे उत्तराखंड के अंदर प्रकृति के साथ इतनी बुरी तरह छेड़छाड़ की है तो अगर एक आधा प्रकृति अभी हमको सजा दे रही है कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। मैं ये मानता हूँ कि मैं बिल्कुल पक्ष में हूँ, विकास होना चाहिए उत्तराखंड के अंदर। मैं इक्यानबे से वहाँ का सांसद हूँ उस क्षेत्र का, अभी मुख्यमंत्री रहा हूँ। ये दो प्रकार के द्वंद्व उत्तराखंड में हो गए हैं, प्रकृति का और डेवलपमेंट का। एक है एनवायरमेंटलिस्ट, पर्यावरणवादी, वो कहते हैं हमको कुछ मतलब नहीं, विकास हो ना हो, लोग अभी वन मानुष की तरह हैं, सड़कें नहीं जाएं, बिजली नहीं जाए, पानी नहीं जाए, लेकिन पेड़ नहीं कटना चाहिए, पर्यावरण को छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। डेवलपमेंटलिस्ट जो है, विकास है, जो वहाँ लोग रहते हैं, जिन्होंने आज तक बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कभी बस नहीं देखी है, वो कहते हैं हमको पर्यावरण से कोई मतलब नहीं है, हमको तो सड़क चाहिए, बिजली चाहिए। सब दुनिया में लोग अमेरिका में roof top to roof top जा रहे हैं, <clears throat> हम यहाँ से तीन दिन तक सड़क नहीं दे सकते। तो ये जो द्वंद्व है, जब तक इसको हम बैलेंस नहीं करेंगे, जब तक इनको हम ठीक से समझेंगे नहीं, दोनों चीज़ों को देखना है, विकास होना है उत्तराखंड के अंदर और प्रकृति का संरक्षण होना है। ये दोनों चीज़ों को जब कोई जिम्मेवारी नहीं लेगा तब तक होगा नहीं। आज हमारे देश में हो क्या रहा है, पर्यावरण को रोकने के लिए दिल्ली में बैठी एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री, डेढ़ डेढ़ दो दो तीन तीन सौ प्रपोजल हमारे सालों पड़े हैं, कुछ होता नहीं है, लोग अपने आप जाके पेड़ काटते हैं।
अभी भी आपकी बेहद ईमानदार है और बहुत बेबाक भी बोलते हैं, सच भी बोलते हैं आप। इसी कारण ये जानना चाहूंगी कि क्या आपकी सरकारें इस तरीके के प्रबंधन के लिए या कुप्रबंधन के लिए जिम्मेदार नहीं है?
बिल्कुल हैं। और मैं तो, आप मुझसे पूछ रही, मैं तो शुरू से ही कह रहा हूँ, उत्तराखंड के अंदर 2000 से जब अटल जी ने उत्तराखंड बनाया था, उत्तरांचल बनाया था, और हम 2013 में बीच में मैं भी मुख्यमंत्री रहा हूँ, तो मैं भी दोषी हूँ, लेकिन दोष देने से उस काम नहीं चलता। दोषी आप जो है, कौन कितना दोषी है, कौन कितना दोषी है। हमारे समय में बहुत सारी आफत आई, हमारे समय में भूकंप आए, मेरे समय बहुत सारे अतिवृष्टि के वो काम हुए, तो हमने ये कोशिश की है, लेकिन हमारा कसूर है हम state of the art technology early warning के नहीं ला पाए। किसकी कमी है, क्या कमी है, देखा जा सकता है, लेकिन बजाय हम ब्लेम फिक्स करने के, एट्रीब्यूट करने के, वो करो, उसको अलग करो, लेकिन रेमेडियल मेजर तो निकालो ना। और इसलिए ये कहना कि नहीं है। हमने क्या काम किया उदाहरण के तौर, क्योंकि आपने मुझसे पूछा मैंने क्या क्या, मैं भी 2007 मुख्यमंत्री बना था, मैंने चारों धामों में कंस्ट्रक्शन बंद करवाया था। 2008 में आज केदारनाथ के अंदर बिल्डिंग देख रही है, मंदिर कहीं दिखाई नहीं देता, बिल्डिंग ही बिल्डिंग नजर आ रही है। 2008 में मैंने पूरा टोटल बैन किया था, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री में कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, सरकार के इजाज़त मिलेगी, प्लान कंस्ट्रक्शन होगा। आज वहाँ झुग्गी झोपड़ी बनी हुई है, पर्यावरण केदारनाथ के अंदर ब्लास्टिंग हो रही है और मकान बन रहे हैं। मैंने गौमुख में जहाँ से भागीरथी शुरू होती है वहाँ पर जो हमारे यात्री जाते हैं उनके संख्या में प्रतिबंध लगाया था, दो दो तीन तीन सौ जाते थे, मैंने कहा पचास कम करिए पर्यावरण वहाँ, तो वो चीज़ फ़र्क पड़ती थी। पेड़ों को काटने के बारे में बहुत सारे मैंने चार इकोटोस इको टास्क फोर्स से लगाया कि पेड़ लगाइए। आज जितने पेड़ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लगाता है वो सब कागज़ पे लगते हैं, जमीन के ऊपर तो इको टास्क फोर्स जो केंद्र की जिम्मेवारी है, हम मैंने अपने फंड से प्रदेश से दो गढ़वाल के लिए दो कुमाऊं किए, और अगर कोई जाकर देखेगा बद्रीनाथ में बहुत अच्छा उन्होंने पहाड़ के पीछे पेड़ लगाए आ रहे हैं, तो इस प्रकार कुछ का काम किया है। लेकिन मैं कहूँगा मैं दोषी नहीं हूँ, ये सही नहीं है, हम भी दोषी हैं, सब दोषी हैं।
जितने जितने प्रदेश की तस्वीर नहीं बदलती उतने मुख्यमंत्री बदल जाते हैं, उतने नए चेहरे आ जाते हैं, इसी कारण आपकी पार्टी की हार होती है।
आरोप में कोई गलती नहीं है क्योंकि तथ्यों के आधार पर है। हम लोगों ने कितने बदले वो जानते हैं, कांग्रेस से कितने बदले जानते हैं। दुर्भाग्य दुर्भाग्य ये है उत्तराखंड का कि दो बड़ी पार्टी कांग्रेस और बीजेपी है, दोनों में अपना रवैया रखा, मुख्यमंत्री कोई भी स्टेबल नहीं रहा। पहले तो तिवारी जी, पहले खैर हमारे पास एंटरिम में स्वामी जी बने, फिर दस महीने बाद उनको बदल दिया। तिवारी जी पाँच साल रहे रहे पाँच साल, लेकिन काम तो नहीं करने देना उनको। उनके किस प्रकार का उन्हीं के पार्टी के लोगों ने क्या किया वो है। फिर मैं आया, मैं हटा, फिर दूसरे आए, फिर वो हटे, फिर तीसरा, फिर मैं दोबारा आ गया। अब अब वर्तमान में कांग्रेस की सरकार है, उसमें क्या तमाशा हो रहा है आप देख रहे हैं, सरकार कैसे चल रही है आप देख रहे हैं। तो ये हमारा दुर्भाग्य है। और राजनीतिक जो राजनीतिक लोगों के जिम्मेवार इसके लिए बीजेपी हो या कांग्रेस हो,
जो राष्ट्रीय बीजेपी है उसको लग रहा है कि उत्तराखंड की सारी सीटें जीतेंगे, आपको क्या लगता है?
जैसे वातावरण बना है देश के अंदर प्रदेश के अंदर, मैं भी ये समझता हूँ कि हमारे बहुत अच्छे चांसेस हैं उत्तराखंड में जीतने के। और ये इसका इसकी वजह यह है कि एक तो जो जिस प्रकार से प्रदेश के शासन कांग्रेस का प्रदेश चल रहा है वो ठीक नहीं है, और दूसरा जो राष्ट्र के अंदर जैसा वातावरण बना आप देख रहे हैं, केंद्र के अंदर किस प्रकार की सरकार चल रही है, दस साल एक सरकार हो गई। मेरे ख्याल से जवाहरलाल नेहरू जी के समय से लगातार दस साल का भी कोई सरकार चली नहीं। किस प्रकार महंगाई बढ़ गई, किस प्रकार भ्रष्टाचार बढ़ गया, किस प्रकार सुरक्षा हो गई, किस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे हमारे देश का कोई सम्मान नहीं है, पाकिस्तान और चीन किस प्रकार से हमको आगे दिखाता है, ये सब तो राष्ट्रीय स्तर पर हो रहा है। और प्रदेश स्तर पर जहाँ पर कांग्रेस सरकार है वहाँ पर कितनी अराजकता है, कितनी व्यवस्था है, कितना भ्रष्टाचार है, किस प्रकार से लोग आपस में लड़ रहे हैं।
अभी दो दिन पहले की बात है, एक लाल बत्तीधारी कैबिनेट मंत्री को हटा दिया जाता है क्योंकि उनके जो सबर्ट हैं उन्हें वो अल्टीमेटम देते हैं।
आज के तारीख में ये मान लिया जाए बदलती परिस्थितियों में कि आप नरेंद्र मोदी को पसंद करते हैं।
नरेंद्र मोदी के अंदर वो सब गुण हैं जो आज देश के मतदाता और देश का युवा देख रहे हैं।